पहले क्योंस देखें, पहले क्योंस कैमेरा, कि पीत वसा को पानी में गोलन सीन बना देता है, जो उत्र कारिये को संपादित करते हैं, उन्हों उत्कों के सुम्हों को क्या कहेंगे हैं, पहले का राइट आंस बता दीजे, क्या हो जाएगा? पहले का राइट आंस से वो हो जाएगा अंगतंतर, ठीक है? तो च्यार नुमर है, वो हमारा सही उत्र है, एक और याद रखिये, इसके साथ अंगतंतर जो होते हैं, वो छे प्रकार के होते हैं, ठीक है? कितने प्रकार के होते हैं? छे प्रकार के, कौन-कौन से एक होता है पा नवसन तंतर, एक अंत्यस तरवी तंतर, तंतरिका तंतर और जनन तंतर ठीक है ये छे भाग होते हैं इसके याद रखे दूसरा क्यूशन देखिए कि पाचन तंतर को मुख्यत है कितने भागों में बांटा जाता है पाचन तंतर को कितने भागों में बांटेंगे दूसरे का राGHT आन्सर बिल्कुल दो भागों में वांटेंगे एक पाइणlerde कौन से एक जो होता है पाचंत आहर नाल जो होता है ठीक है कि एक आहर नाल और दूसरा पाचंगरंथिया थे कि पाचंत क्रार्स्थ आन्सिया कि पाचन केरिया की सुरवाद कहां से होती है, परारम कहां से होता है, तो मुक्षे होता है, जो कि क्यूशन में दे रखा है, ठीक है, एक क्यूशन कहां से यही मिल जाएगा, और कहां से कहां तक होता है, यह बताने आपको, तीसरे का राइट आंस है, बिल्कुल यह गुदा तक होता है यह हो जाएगा राइट आंसा ठीक है मुख से शुरू होता है गुदा तक जाता है ते मुख से ग्रस नियमास से है फिर छोटी आंथ फिर बड़ी आंथ फिर मलासे की रूप में इस तरह निकल रही है कि उस नमर्ट क्यार देखे कि मुख में पाये जाने वाला कौ हो जाएगा राइट आंसर ठीक है यह लार गरंतियों से लार निकल कर बोजन में मिलकर बोजन को है अन्य रूप में रंग देते हैं और लार में पाया जाने वाल जाएंग की जो माइलेज होती है वो मंडे को आंशी रूप से बचाने का कारिये करती है और जो लाइसोसम जो म खूआ जाती है वो मनूश्य की कोई सी जो जाएगा रूप आंश का कि जोड़ने का कारिये कौन करता है जो जो भनकुल जो गर्सनी होती है वो करती है कारिये हो जाएगा राइट आंसर नेक्स रहे कि आमासे में भोजन का पाचन है वो अमली माध्य में होता है ठीक है, पर मनुद्छ से कि आमासे में जठर गरंथियां पाई जाती है, जिन से जठर रस्ट का स्तरावण होता है, इसके रासायरिक संटन को सर्वादिक मातरा में क्या पाई जाता है आप I chịक है। इसका रासाइनग संक्टन होता है। उसμαι सरवादिक मातरा किसकी होतही है। क्यूसन में ऐसे तो 2-3 किवस्टन में ओगे है। क्या हो जाएगा? जल्ल की मातरा सरवादिक होते है। तो एक नम्मर हो जाएगरा Right announcer, क्युस्टन्बर 8 है, कि नीमेर मैसे आमासी पेंजायमे कौन सा एंजयम पाये जाता है। आमासी में पाये जाने वाले एंजयम का नाम बताना है क्युस्टन्बर 8 का Right answer hiç है। जो बिल्कुल यह सारे ही पाई जाते हैं, चार नमर यानि D है हमारा राई ट्रांस्फर हो जाएगा, सारे ही पाई जाते हैं, तरकि यह पेपसीन जो एंजयम होता है, पेपसीन एंजयम, यह इसके दोरा प्रोटीन का पातन होता है, ठीक है, इसके दोरा किसका होता है, में कौन सा प्रोटीन जो केसीन प्रोटीन होता है उसका पाचन किसके द्वारा किया जाता है रेनीन के द्वारा किया जाता है और लाइपेज एंजयम जो है यह क्या करता है लाइपेज एंजयम करता है वसा का पाचन किसका करता है वसा का पाचन किसके द्वारा किया जाता है लाइपेज एंजाइम की द्वारा की आज़ता है और Amylase एंजाइम की बात करें तो मंड का पाचन जो करती है वो Amylase करती है तो मंड का पाचन जो करती है वो Amylase एंजाइम करती है छीक है नेक्स्ट है कि आंतियरस का pH मान कितना होता है आंतियरस का पी-एच मान कितना होता है राइट आंसर क्या हो जाएगा बिलकुल आठ से आठ तीन में होता है ठीक है? क्योंकि छोटी आंप में बोजन का चुपातन होता है वो सारी अमाद्य में से होता है सारी अमाद्य में से क्यों होता है? क्योंकि आंटियरस का पियेच मान जो है वो 8 से 8.3 तक होता है क्योस्टन नमर 10 देखे कि नीमन मेंसे एक कारिय और सर्चना के अदार पर छोटी आंग के भाग बताने कारिय और सर्चना के अदार पर बताने थोड़ा सा ध्यान दे लेना क्योस्टन पे 10 का right answer जी राइटन से इसका सही उत्तर है वो जाएगा च्यार नमर तीनों ही कारिया और तीन बाग होती है गरहनी भी होता है मध्यांतर भी होता है शेसांतर भी होता है ठीक है छोटियान जो है वो अहार नाल का सबसे बड़ा बाग होता है और इसकी लंबाई जो होती है वो 6-7 मीटर तक कितनी 6-7 ये क्यूसन भी आयावा है ओके नेक्स्ट है कि पीतर्स का निर्मान किस में होता है पीतर्स का निर्मान किस में होता है 11 का राइट आंस जी बिलकुल यह यकरित्मे होता है यह हो जाएंगा राइट आंस ठीक है ठीक है ठीक है जो हमने पिछले क्यूसें में पढ़ा था ना ग्रिमी भाग तीन बाग जो ग्रैनी भाग जो होता है ठीक है इसमें होता है पीतरस होता है अगनासिक रस होता है पीतरस का निर्माण है ये तो होता है यकृत में ठीक है अगनासिक रस जो होता है उसका निर्माण किसमें होता है ये अगनासिय में होता है ये भी साथ में याद रख लिए कि उसे नेक बिल्कुल यह यक्रित होती है इसका विराइटांस है वो यह हो जाएगा ठीक है इसका भार याद करें भार लब बग जो होता है ना पंदरा सो गराम होता है इसका यह याद कर लेजिए यह क्यों सनाय हो आए एक जाम एक बार लेकिन यह तो बाई यह स्तावी गंति होगी अगर लंबाई के आदार पर आपसे पूछा जाता है ना कि लंबाई के आदार पर सिरी का सबसे बड़ा भाग तो तो आपकी जो तवचा होती है वो हो जाएगी ठीक है यह क्योशन भी आया हुआ है चलिए नेक्ट क्योशन क्योंकि ना तो गोडे में जेबराम्य और गद्य में तीनों भी नहीं होती है इसके लाग जो खचर होते हैं खचर में भी नहीं होती यादर के साथ में ठीक है क्योशन नमर-14 देखिए पिय तरस में अंजायम नहीं पाए जाते फिर भी इनके द्वारा वसा का है पाचन हो इसको हम क्या कहेंगे? आपको थोड़ा साइड ये के लिए बिता दूँ इसका जो पी एच मान जो होता है, वो साथ पॉंट साथ होता है, जो इसका राइटांस हो जाएगा, एमिली स्कुरंड कहेंगे, ये हो जाएगा इसका सही उत्तर, ठीक है? जाले अगले क्यूसन की तर बढ़ते हैं, अगला क्यूसन नमा रहा है कि अगनाश्य में अंतरस्तरावी भाग की रूप में क्या पाई जाती है? अगनाश्य में अंतरस्तरावी भाग की रूप में क्या पाई जाती है? पंदरा का सही उत्तर, जी लेंगर हेंस दिपिका हैं पाई जाती है, दो नमरो ग्रुंति का पूज और अगनास्य जो होती है नमिसित ग्रणथी की रुप में कारियillar करती है। 16 नम्र देखिए कि लेंगर्य ऐस्टीपीकाएं का निर्माण है कितने परकार की कोशिक काई होता है। लेंगे रैसे दिपिकाएं अभी हमने पढ़ा था कि आगना से कें तरस रवी भाग में पाई जाती है तो इसके निर्माड में कितनी कोशिक काई होती है कि उससे नमर 16 का जब लगों तीन होती है, चार नमर हो जाएगा, तीन कौन कौन सी अलफा, बीटा और गामा, ठीक है अलफा, बीटा और गामा, ये तीनों होती है नेक्ट है कि निर्माड में से कौन सा हार्मोन रुधीर में गलोकोज की मातरा को बढ़ाने का काम करता है कौन सा हार्मोन है जो रुदीर में गलोकूज की मातरा को बढ़ाने का काम करता है सत्तरा का सही उतर बिल्कूल बता दीजिए राइट आंसर जी गलोक के गान हार्मोन जो होता है ये होता है राइट आंसर इसका ये हो जाएगा और ये हार्मोन जो होता है ना, ये अलफा कोशी कोशी होता है, ठीक है? याद रखिए, अभी हमने पढ़ा था ना? अलफा कोशी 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 इसका स्त्रावन होता है इसका जो कि रुदीर में गलुकोज की मातरा को बढ़ाने का काम करता है गुलोकेगान हारंमुन में देखा कि alpha koci cause इस तरह होता है ठीक है और इसके राइटांस हो जाएगा जो insulin हार्मोन है ठीक है यह करता है इसको नेमत्री पे और insulin हार्मोन जो निकलता है यह beta koci cause निकलता है तेखिए कि उसने एक दूसरे से जूड़े हैं सारे ठीक है और जो एक जो मदूमे जो रोग होता है वो भी देखे बहुत बार क्यूसन आता है कि मदूमे रोग किसकी वज़े से होता है ये इसी इंसुलीन की वज़े से होता है ठीक है गुलकोज की मातरा बढ़ जाती है तो मुद्व में रोग हो जाता है इंसुलीन की विज़ा से द्यान खना अगला क्यूसन नमा रहा है कि आगनास्य में अगनास्य करश का निर्मान होता है उसे किस नाम से जाना जाता है ये क्यूशन पहले भी हमने देखा था कि गनेश्यकरस का निर्मान किसे होता है अगनास्य से होता है उसे किस नाम से जाना जाता है गुनीश का राइट अंसर ये बिल्कुल पूर्ण पाच्चकरस कहेंगे एक हो जाएगा राइट अंसर ठीक है क्योंकि इसमें जो हैं सभी परकार के पोस्टर्ग ततुए हैं वो पूर्ण पाच्चन होते हैं और अंजाइम पाए जाते हैं जो प्रोटीन के पाच्चन के लिए ट्रीप से नंजाइम पाए जाता है वो यहीं होता है चलें नेक्स्ट क्यूशन देखे छोटी आंत में पाए जाने वाली आंतिया गरंथिया क्या कहलाती है आंतिया गरंथिया जो छोटी आंत में पाए जाती है उन्हें क्या कहेंगे राइट अंसर इसका क्या हो जाएगा और ये एक और साथ में थोड़ा बता देता हूं, जो आंद की रस्का निर्मान होता है, वो यहीं होता है, आंद की रस्का निर्मान उके तो बीस का राइटान सर क्या हो जाएगा बिल्कुल बुरुनर्स गरंटी जो होती है वो हो जाएगा सही उत्तर ठीक है तो बीस का एक है नमर है वो हमारा सही उत्तर है तो यह आज का हमारा पहला स्था और अगर आपको चाहिए पीडियुम लेना आपको टेलिग्राम से रोज नए टेस्ट होती होती है लेकिन इसे पहले भी 250 से जाधा टेस्ट हो गए है सबकी पीडीफ है और आप गर वीडियो नहीं देखें ये तो पीडीफ ज़रूर देख लेंने एक बार साइस की भी है सब की है ओने के वह टेलिग्राम चैणल से लेनी होगी तब अब अब पर आप पर प्रहलादसारणसर को की नाम से सर्थ कई है, तो आप लोगों का सही योग चाहिए, अगर आप अपने दोस्तों साथ शेर कर दीजे इतने लोग आप ले वित मों के जादा जूड़ो के ऊतने जादा बड़े टेस्ट होंगे उतने रोजाना टेस्ट होंगे बाकी थोड़ा साब लोगों का सही योग चाहिए अगर आप लोग कर सकते हो तो तो शेयर जुरू कीजिएगा ओके गाइस थैंक्यू